My dear friends, welcome to Mumma's food corner. Friends, आज आपको संक्रांति, पीहू, पोंगल और उत्तरायण और बहुत सारे आज त्यौहार है, तो सभी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और उसी को सेलिब्रेट करने के लिए यहाँ पे मैं एकदम टेस्टी, यम्मी और एकदम नई रेसिपी आपके लिए लाई हूँ, जो है मूरमूरा चाॅकलेट लड्डू। जी हाँ फ्रेंड, मूरमूरे के लड्डू तो आपने बचपन में ज़रूर खाए ही होंगे, लेकिन उसको मैं थोड़ा सा आज ट्विस्ट दे रही हूँ और सिर्फ 5 से 7 मिनट के अंदर ही ये बनकर रेडी हो जाएंगे और बहुत ही टेस्टी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियोज़ को लाइक करने में कंजूसी ना करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें। आइए बनाते हैं हम हमारे टेस्टी मूरमूरा चाॅकलेट लड्डू। उसके लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है और मेजरिंग कप से एक कप भर के जो मूरमूरा यानी कि परमल होते हैं वो मैं इसको डाल ले रही हूँ। इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे। ये सिर्फ 2 मिनट में ही अच्छे से ड्राई रोस्ट हो जाएंगे। इसको Puffed Rice भी बोलते हैं फ्रेंड। तो ये मीडियम से लो फ्लेम पे इसे ये देख सकते हैं, इसे कुरकुरे होने तक हम सिर्फ इसे भूनेंगे और 2 मिनट के अंदर ही आराम से कुरकुरे हो जाते हैं। तो अब हमने इसे निकाल लिया है दूसरे बर्तन में और हम उसी कढ़ाई में फिर गुड़ ले रहे हैं। तो ये गुड़ जो है मेरा पाव कप से थोड़ा ज़्यादा और आधा कप से थोड़ा सा कम है, हम वही कप लेंगे और उसमें अब मैं सिर्फ 2 टेबल स्पून के लगभग पानी डाल दूँगी। और अब इसको हम थोड़ा-थोड़ा चलाते हुए और मीडियम फ्लेम पे एक इसका बढ़िया गुड़ की जो है चाशनी बना लेंगे गाढ़ी सी। तो इसे हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे। और सिर्फ 2 ड्रॉप जो मैं है चॉकलेट एसेंस की डाल रही हूँ, ये वैसे ऑप्शनल है, लेकिन अगर आपके पास हो तो आप डालें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा लड्डू का। और ये जो है चॉकलेट है, कंपाउंड चॉकलेट जो होती है कुकिंग चॉकलेट, वो मैं ले रही हूँ। ये करीब करीब मेरी 3 टेबल स्पून के लगभग होगी चॉकलेट। तो ये भी मैं इसमें डाल दूँगी और गैस को अभी मैंने बंद कर दिया है क्योंकि चाशनी ऑलरेडी गर्म है, तो चॉकलेट ऐसे ही मेल्ट हो जाएगी, क्योंकि इसको चॉकलेट बर्न होने का डर है, तो मैंने गैस बंद कर दिया था। अब मैं वापस गैस चालू करके और बिल्कुल लो फ्लेम पे थोड़ा सा घी मैंने डाला है, एक छोटा सा टीस्पून बिल्कुल। और ये मिक्स करने के बाद घी को अब हम जो हमारे मुरमुरे हैं वो भी इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा पूरा जो चाशनी में अच्छे से मुरमुरे मिक्स हो जाए इस तरह से हम चला लेंगे इसे। और इसे अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और हमें फटाफट लड्डू बनाना पड़ेंगे, नहीं तो ये सेट होने लग जाएगा ठंडा होने पे। तो ये गर्म ही है, इसे बिल्कुल जल्दी से मैंने प्लेट में निकाल लिया था। और एक हम काम और करेंगे कि पानी ज़रूर लगाएंगे हाथ पे, नहीं तो हाथ में ये लड्डू चिपकते हैं। तो थोड़ा सा हाथ हल्का सा पानी लगा के और आपके मनपसंद आकार के आप लड्डू बना सकते हैं। और ये हमारे एकदम टेस्टी लड्डू फ्रेंड 5 से 7 मिनट के अंदर ही बन जाएंगे। और ये इतने ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं मुझे कि आप जब बनाएंगे तब आप भी बोलेंगे कि सच में कितने टेस्टी हैं और एकदम झटपट बनने वाले। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और आप मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और फ्रेंड्स, ऐसी ही इजी, यम्मी और हेल्दी रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। प्लीज़ कंजूसी ना करें सब्सक्राइब करने में। और हमेशा खुश रहें, त्योहारों में अपनों का और गरीबों का भी ज़रूर ध्यान रखें फ्रेंड। और देखते रहें mumma's food corner. Thank you.